आईए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं हम सभी ये कमाल के औश्यदी है सत्यनाशी लेकिन इसका उपयोग कुछ लोगों को नहीं करना चाहिए नहीं तो बहुत जादा नुकसान हो सकता है वैसे तो ये कमाल के औश्यदी है क्योंकि मुत्र विकार हो उसको दूर करती है इसके सेवन से आप जलोदर को दूर कर सकते हैं इसके सेवन से आप सुजाक से रहत पा सकते हैं इसके अलावा तवचा के रोगों को दूर कर सकते हैं पिलिया को दूर कर सकते हैं इसके अलावा खासी से रहत पा सकते हैं आप सभी इसके अलावा आखों क माध्यम से जानते हैं कि किन लोगों को इसका उपयोग नहीं करना चाहिए यह गरभावस्था और अस्तनपान के दोरान लागकारी नहीं मानी गई है यानि कि जो इस्तिरियां गरभवती हो और अस्तनपान करा रही हो यानि कि बच्चे को दूद पिलाती हो उनको इसका उपय जादा मात्रा में कभी भी नहीं करना चाहिए इसके अलावा को लाइटिस यानि कि आतों में सूजन दस्त और इरीटेबल बाउल सिंड्रोम जैसी समस्या आपको सता रही है तो उस इस्थिती में इसका उप्योग आपको नहीं करना है अन्य था आपको लाब की जगा नुकसा अगर इसके बारे में पूनता जानना चाहते हैं आप सभी कि सत्यनाशी के उपयोग से कौन-कौन सी बिमारियों को आप सभी दूर कर सकते हैं तो आप इसी चैनल पर पढ़े हुए एपिसोड सत्यनाशी के फायदे और नुकसान चरूर देखें उसमें आपको अलग-अलग बिमारियों को दूर करने के लिए जो भी हमने इस वीडियो में बिमारियां बताई उनको दूर करने के लिए कैसे उपयोग करना है इसका इस बारे में बताया हुआ है और इसके लिए आपको ज्यादा मेहनत नहीं करनी है बस आपको जाना है प्लेलिस्ट में प्लेलिस्ट म देख सकते हैं ये आज की वीडियो रही ऐसी ही नोलेज़ फूल वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जूर जाएं और बेल नोटिफिकेशन को ओन कर लें ताकि नई वीडियो आप सभी को सबसे पहले मिले लाइक कीजिए वीडियो अगर आप सभी को नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों